ऐसे व्यक्ति को जो बिना स्वार्थ के जनता की लड़ाई लड़ रहे थे, ऐसे लोगों को आगे बढ़ के मौका मिले नेतृत्व करने का, इसकी जिम्मेदारी भी जनता के ऊपर है। पिछली बार अस्सी लाख से ज्यादा वोट भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के खिलाफ जनता ने दिया। अस्सी लाख लोग वो, और प्लस जिन लोगों को अब हम लोग जोड़ने का काम कर रहे हैं, जो लोग मन से तैयार हैं कि भाजपा और कांग्रेस की सरकार के से मुक्ति चाहते हैं और नए लोगों को आगे बढ़ के काम करते देखना चाहते हैं, चाहे वो नौजवान हो, महिलाएं हो, किसान हो, मजदूर हो, और राजस्थान की वो सम्मानित जनता जिनका विश्वास है लोकतंत्र में, जो बढ़ चढ़ के वोट देते हैं, उनको जोड़ के आने वाले दिनों में एक बड़ी शक्ति हम लोग यहाँ बनाएंगे। उनतीस तारीख को आर एल पी के स्थापना दिवस पे एक बड़ी रैली भी जयपुर में रखी है, मैं खुद भी उसमें शामिल रहूंगा और हमारे बड़े पैमाने पे हमारे कार्यकर्ता, नेता और समर्थक भी उस रैली में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेंगे। वो एक रैली ही राजस्थान की बहुत बड़ी जो शक्ति बनने जा रही है उसका प्रदर्शन करेगी और उसके बाद भी हम लोग बहुत सारी रैलियां करेंगे। ना मैं टिकट सीटों में हमें कोई किसी तरह कॉन्फ्लिक्ट है ना और कोई, बस एक ही हमारी तमन्ना कि राजस्थान बस सुरक्षित हाथों में रहे, राजस्थान की जनता को उनके अधिकार मिले और जो वंचित तबकों पर अन्याय अत्याचार हो रहा है, चाहे वो किसान हो, मजदूर हो, नौजवान हो, महिलाएं हो, जो शोषण हो रहा है वो बंद हो। और वो शोषण तभी होगा जब काम लेने वाले हाथ मजबूत होंगे। और hanuman जी beniwal के हाथ बहुत मजबूत हैं और हमारे साथी उनको इस लड़ाई में आगे बढ़ाने के लिए हम लोग तैयार हैं। मैं उनकी पूरी पार्टी का, उनके नेताओं का धन्यवाद करता हूं, आजाद समाज पार्टी के सभी नेताओं का, भीम आर्मी के सभी नेताओं का धन्यवाद करता हूं। और मुझे आशा विश्वास है कि आज से जो संदेश आपके जरिए जाएगा, कल से जो मनोबल बढ़ेगा, उसका परिवर्तन जो है वो आपको कल से दिखाई देगा राजस्थान में। बहुत सारे लोग जो आशा और उम्मीद के साथ बैठे हैं राजस्थान में परिवर्तन हो, वो इस मोर्चे को मजबूत करने के लिए अगर साथ आएंगे तो हम उनका भी स्वागत करेंगे। लेकिन ये मोर्चा एक नया इतिहास लिखेगा राजस्थान में और किसान कमेरे, नौजवानों को, महिलाओं को जो शोषण और परेशानियां उनके सामने हैं, वो उनके उनसे मुक्ति मिलने का काम हम लोग करने जा रहे हैं। धन्यवाद। अब कोई सवाल हो तो बताओ,
आने वाले समय में हनुमान और रावण एक साथ यहाँ पर मतलब दिखेंगे चुनाव के अंदर।
इस पे मुकदमा हो जाता है गलत शब्द कहने पे। तो hanuman जी beniwal खुद से इतने मजबूत हैं, जिन्होंने हमेशा साबित किया और वो लड़ते हुए जाति धर्म नहीं देखते, इससे मैं उनका उनकी बहुत प्रशंसा करता हूं। और हमारे साथियों का भी ये मन था कि ये लड़ाई, अब जो लड़ाई वो अलग अलग लड़ रहे थे, अब मिलकर लड़े कि वोट में बंटवारा ना हो। तो जो बटा हुआ वोट है आप देखना वो इकट्ठा होके इस अलायंस को मिलेगा। और एक मैंने फिर कहा कि इस बार चीफ मिनिस्टर ये अलायंस ही तय करेगा और चीफ मिनिस्टर आपके बीच में बैठा हुआ है, इसका बहुत जल्द जो है जब जनता वोट करेगी आपको पता लग जाए।
दलित वोटों पर कुछ प्रभाव पड़ेगा, hanuman जी beniwal को मिलेगा फायदा?
वो उनको उनमें उम्मीद देख रहे हैं भविष्य की, और हम उनके साथ खड़े हैं।
आपके हिसाब से? आपके हिसाब से कैसे?
यहाँ हमारे नेता hanuman जी beniwal है और हम उनके पीछे खड़े होकर यहाँ का चुनाव लड़ाएंगे और इतनी मजबूती से लड़ाएंगे कि जो लोग बहुत दिनों से उम्मीद लगाए बैठे थे कि हमें भी आगे बढ़ के कुर्सी संभालने का मौका मिले, उनकी उम्मीदों को पंख लगेंगे।
आजाद पार्टी की ओर से सीएम बेनीवाल साहब को मोल है।
बहुत जल्द बता देंगे। उनतीस तारीख की रैली में आप लोग आना, आप सबका स्वागत है।
सर, गठबंधन दो सौ सीटों पर चुनाव लड़ेगा।
हाँ, दो सौ पे लड़ेगा।
हनुमान जी, जिस तरीके से आज प्रदेश में बड़ी कार्रवाई देखने को मिली है ईडी की तरफ से, उस कार्रवाई को लेकर आप क्या कहना है?
देखिए, ईडी की जो कार्रवाई हुई है <clears throat> ये उस समय होनी चाहिए जब पेपर लीक की घटना हुई। अभी कार्रवाई, और दूसरा मैं कहना चाहूँगा कि खाली कार्रवाई से नहीं होता, दो चीज़ होती है। मुख्यमंत्री बयान देते हैं जल शक्ति मंत्री के खिलाफ कि ये संजीवनी के अंदर आरोपी, सीएम खुद ही बयान देते हैं रोज, तो आरोपी तो गिरफ्तार करें और नहीं है तो बयान नहीं दें। किसी की छवि धूमिल करना मकसद नहीं होना चाहिए। अगर प्रदेश अध्यक्ष के घर पे ईडी की कार्रवाई हुई और वो दोषी हैं तो उनकी गिरफ्तारी होनी चाहिए, और दोषी ने भी ईडी माफी मांगे कि गलती हो गई, बदनामी। चुनाव के समय किसी को राइट नहीं कि एजेंसियों का दुरुपयोग करे। ये ईडी से मैं सवाल पूछ रहा हूं कि ईडी अगर गोविंद डोटासरा दोषी है तो ईडी आने वाले तीन दिन के अंदर उनकी गिरफ्तार करे, और दोषी नहीं है तो ईडी माफी मांगे कि गलती से घर में घुस गए।